हेलो गाइस, जैसा कि आप सभी जानते हैं हमारा Steno for all YouTube channel है। यहाँ बेसिक से लेकर एक्सपर्ट लेवल की आपको क्लास उपलब्ध कराई जा रही है। ये रात्रि साढ़े नौ बजे वाली हमारी क्लास है, जो कि आज की दिनांक की पहली डिक्टेशन है। इसके बाद में दूसरी डिक्टेशन होगी। लगातार दो डिक्टेशन के बाद में Google Meet का लिंक दिया जाता है डिस्क्रिप्शन में। आप वहाँ से Google Meet से Google Meet का लिंक उठाकर डिस्क्रिप्शन में जो भी पढ़ने के इच्छुक छात्र हैं वो पढ़ सकते हैं। ये नब्बे शब्दों प्रति मिनट की गति पर डिक्टेशन है। साथ ही मैं बता देना चाहता हूँ, हमारी website W W Steno for all dot com पर किसी भी गति पर डिक्टेशन प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारी डिक्टेशन है। R S M S S B Rajasthan stenographer के लिए, UP SI Steno के लिए है, Bihar Police के जो तैयारी वाले छात्र हैं उनके लिए भी है, विशिष्ट गति लेखन निर्देशिका। इस तरह से यहाँ पर बहुत सारे प्लान दिए हैं। किसी भी प्लान के लिए रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपने यहाँ पर क्लिक करना है और अपने प्लान चूज़ करने हैं। प्लान के अंतर्गत आपको जो लिखा हुआ है डिस्क्रिप्शन में वही आप अमाउंट आपको पे करना है। पे करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है। आप हमें स्क्रीनशॉट शेयर करेंगे, शेयर करने के बाद में आपकी आईडी एक्टिवेट कर दी जाती है। चलिए आते हैं अपने डिक्टेशन की ओर। रेडी? किसी ने ठीक ही कहा है, समय तथा समुद्र की लहरें किसी की प्रतीक्षा नहीं करती। इस संसार में सबसे मूल्यवान वस्तु समय है। जो इसे नष्ट करता है वह स्वयं नष्ट हो जाता है। इस नश्वर संसार में सभी चीज़ों को घटाया बढ़ाया जा सकता है, पर समय को नहीं। समय किसी के अधीन नहीं रहता, न रुकता है, न ही किसी की प्रतीक्षा करता है। कबीर के अनुसार जो लोग दिन खाते पीते तथा रात सोकर गुजार देते हैं, वे अपने हीरे जैसे अनमोल समय को व्यर्थ ही खो देते हैं। ऐसे लोगों को उस समय पछताना पड़ता है जब समय उनके हाथ से निकल जाता है। ऐसी स्थिति के लिए ही यह कहावत है, अब पछताए होत क्या, जब चिड़िया चुग गई खेत। इतिहास साक्षी है कि जिसने समय के महत्व को पहचाना और उसका सदुपयोग किया, वह उन्नति की सीढ़ियों पर चढ़ता गया, और जिसने समय को समय का तिरस्कार किया, समय ने उसे बर्बाद कर दिया। प्रकृति हमें एक बार मौका ज़रूर देती है और दूसरा मौका देने से पूर्व पहला वापस ले लेती है। विद्यार्थी जीवन में समय का सर्वाधिक महत्व है। समय का दुरुपयोग करने वाले विद्यार्थी भावी जीवन में सफल होते हैं और एक सफल नागरिक बनते हैं। इसके विपरीत समय को व्यर्थ बातों में गंवाने वालों गंवाने वाले विद्यार्थी विफलता का मुंह देखते हैं। विद्यार्थी को अपना समय आमोद प्रमोद, फैशन और अनावश्यक बातों में नहीं खोना चाहिए, बल्कि अध्यवसायी बनकर ज्ञानार्जन के लक्ष्य को प्राप्त करना चाहिए। समय का दुरुपयोग व्यक्तित्व निर्माण की आधारशिला है। समय के महत्व को ना समझने वाले वास्तव में नाकाम लोग साबित होते हैं। समय और पल हमारे मित्रों के बस में हमारे सामने आते हैं और प्रकृति की अमूल्य भेंट लाते हैं। अगर हम उनका सदुपयोग नहीं करेंगे तो वे चुपचाप लौट जाएंगे। यह सच है कि मानव जीवन दुखों का पहाड़ है, लेकिन सच्चाई यह है कि बिना दुख दर्द के जीवन संभव नहीं। अगर शरीर में दर्द ना होता तो शरीर मर जाता, क्योंकि शरीर को दर्द का आभास ही ना होना दर्द देता है। तो हम इसे दूर करने के उपाय करते हैं और जिंदा रह पाते हैं। भले ही जब कोई आपको दर्द देता है तो बहुत तकलीफ होती है, पर उस दर्द के कारण ही आप उसका निवारण भी करते हैं। यह दर्द शरीर के हर बार में हर नस नाड़ी के साथ जुड़ जाता है। दर्द मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। पहला बुद्धि का दर्द, दूसरा मन का दर्द और तीसरा आत्मा का दर्द। तीनों दर्द अपने अपने तरीके से चित्त के अंदर सिंचित होते हैं और अगले जन्म में हाय तथा शाप का कारण बनते हैं। जो दर्द बुद्धि के द्वारा असहाय होता है, वह शारीरिक दर्द होता है। शारीरिक दर्द में मनुष्य के शरीर में होने वाली व्याधि में बुद्धि को चेतना मिलती है, जो हमें ज़िंदगी जीने में सहायता करती है। अगर शारीरिक दर्द की चेतना ना होती तो दर्द के बढ़ने के कारण हम जीवित भी न रहते। दूसरा दर्द मन का दर्द होता है। इस दर्द में मन दुखी होता है। इसमें हमारी पांच इंद्रियां भी दुखी होती हैं। इस दर्द में कोई शारीरिक व्याधि नहीं होती, पर मन के ऊपर बहुत गहरे घाव होते हैं। मनुष्य इस घाव के रहने, घाव से राहत के पाने के लिए जीने का इंतजार करता है। तीसरा दर्द आत्मा का दर्द होता है। जब कोई इंसान किसी के साथ जघन्य अपराध करता है तो पीड़ित का नाभि चक्र बुरी तरह से तड़प जाता है। वही दर्द आत्मा का दर्द होता है। उस दर्द के परिणाम की ही उस व्यक्ति को जीवन पर्यंत प्रतीक्षा रहती है। दर्द है, साफ है, दर्द ही जिंदगी को जीने की दिशा देते हैं। इसलिए हमें तीनों प्रकार के दर्द को सहने की क्षमता बढ़ानी चाहिए, जिससे हमारा जीवन और उन्नत रहे। यदि हम इस वास्तविकता को स्वीकार कर आगे बढ़ें तो हमारा जीवन अधिक आनंदमय एवं सार्थक होगा। भारत सरकार ने विदेश में काम करने वाली भारतीय महिलाओं को मदद पहुंचाने के लिए बड़ा कदम उठाया है। उसके तहत वह कामकाजी महिलाओं के लिए नौ देशों में वन स्टॉप सेंटर खोल रही है, जिसका उद्देश्य महिला विरोधी हिंसा से निपटना है। Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, UAE, Australia, Canada और सिंगापुर में एक एक वन स्टॉप सेंटर खोले जाएंगे।
वहीं सऊदी अरब में ऐसे दो वन स्टॉप सेंटर खोले जाएंगे। विदेश में खोले जा रहे इन वन स्टॉप सेंटर को केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय और विदेश मंत्रालय की ओर से सहयोग दिया जाएगा। वन स्टॉप सेंटर का अर्थ है एक ऐसी व्यवस्था जहां हिंसा से पीड़ित कोई भी महिला सभी तरह की मदद एक ही छत के नीचे एक साथ पा सकती है। भारत सरकार ने यह वन स्टॉप सेंटर योजना 1 अप्रैल 2015 को हिंसा से प्रभावित महिलाओं को मदद पहुंचाने के लिए लागू की थी, जिसे मुख्यतः सखी के नाम से जाना जाता है। महिलाओं के हितों को ध्यान में रखते हुए महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने इस योजना को तैयार किया था। इसके जरिए पूरे देश में सिलसिलेवार तरीके से सार्वजनिक और निजी दोनों जगहों पर हिंसा से प्रभावित महिलाओं को एक ही जगह पर लाकर उनकी मदद की जाती है। कोई भी महिला दुष्कर्म, लैंगिक हिंसा, घरेलू हिंसा, छेड़छाड़, कार्यस्थल पर यौन शोषण जैसे मामलों में सीधे यहाँ जा सकती है। इस केंद्र में महिलाओं को तमाम सुविधाएं एक जगह पर मुहैया कराई जाती हैं। भारत में अब करीब 700 वन स्टॉप सेंटर काम कर रहे हैं। एक महिला को किसी भी तरह की हिंसा झेलने पर तुरंत उसे कई तरह की मदद की ज़रूरत पड़ सकती है। यह हमारा डिक्टेशन समाप्त हो चुका है। जो भी करना चाहते हैं Google Meet के माध्यम से दूसरी डिक्टेशन करने के बाद में पढ़ सकते हैं, या फिर जो यूट्यूब हमारी वेबसाइट पर जाकर टाइप कर रहे हैं, जिन्होंने पैकेज लिया हुआ है वो भी वेबसाइट पर जाकर टाइप करके देख सकते हैं।